Hello friend, welcome to study with Saudagar. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे त्रिकोणमिति के जितने भी फार्मूला बनते हैं उन सारे फार्मूला को हम लोग आज लिखकर याद करेंगे। यदि आप लोगों को त्रिकोणमिति के सभी फार्मूला देखना है तो इस वीडियो को आप लोग अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। यहाँ पर पहला फार्मूला है sine square theta plus cos square theta बराबर क्या होगा, तो sine square theta plus cos square theta बराबर एक होता है। कितना होता है? एक। इसी फार्मूला से दो और फार्मूला निकल जाएगा क्या, तो आप लोग ये भी लिख सकते हैं साइन स्क्वायर थीटा बराबर क्या होगा, one minus cos square theta, one minus cos square theta. फिर उसके बाद कॉस स्क्वायर थीटा बराबर क्या लिखिएगा, कॉस स्क्वायर थीटा बराबर one minus sine square theta, one minus sine square theta. यानी एक फॉर्मूला हम ये जाने और उससे हम ये तीन फॉर्मूला बने गया। क्या बन गया, sine square theta plus cos square theta बराबर एक, दूसरा बन गया साइन स्क्वायर थीटा बराबर one minus cos square theta, तीसरा हो गया कॉस स्क्वायर थीटा बराबर one minus sine square theta. आइए हम दूसरे फॉर्मूले पर चलते हैं। तो यहाँ पर लिखा गया है sec square theta minus tan square theta बराबर कितना होता है, एक होता है। Sec square theta minus tan square theta बराबर एक, इसलिए यहाँ पर हम लोग लिखेंगे सेक स्क्वायर थीटा बराबर one plus one plus tan square theta. क्या लिखेंगे, one plus tan square theta. और टेन स्क्वायर थीटा बराबर टेन स्क्वायर थीटा बराबर क्या लिखेंगे, sec square sec square theta minus one. देखिए हुआ क्या यहाँ पर, यहाँ पर सेक स्क्वायर थीटा यही है, बराबर किए तो एक था पहले और इधर माइनस में था तो उधर चल गया प्लस हो गया, इसलिए हो गया one plus tan square theta. लेकिन यहाँ पर क्या किया, इसी को उस साइड भेज दिया और इसको इस साइड, इसलिए यहाँ पर टेन स्क्वायर थीटा बराबर क्या हो गया, sec square theta minus one. आइए हम नेक्स्ट प्रश्न को करते हैं। उससे पहले यदि आप लोग इस चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए यहाँ पर है cosec square theta minus cot square theta, तो इसका मान होता है एक। क्या होता है, एक। इससे हम लोग फिर अगला दो फॉर्मूला निकाल लेंगे। क्या, तो लिखेंगे कॉसेक स्क्वायर थीटा बराबर one plus cot square theta. क्या लिखेंगे, one plus cot square theta. क्या लिखा हमने, कॉसेक स्क्वायर थीटा बराबर one plus cot square theta. फिर हम कॉट स्क्वायर थीटा का भी लिखेंगे, हम लोग लिखेंगे cot square theta equal to क्या हो जाएगा, cosec square theta minus one. क्या हो जाएगा, cosec square theta minus one. अब देखिए क्या होता है, साइन कॉस सटेगा तो भी एक होगा, उसके बाद कॉस सेक सटेगा तो भी एक होगा, और टेन कॉट सटेगा तो भी एक होगा। यहाँ पर हमने लिखा है tan theta into cot theta बराबर क्या होता है, एक। क्या होगा, एक। तो जब एक ये होता है तो आप लोग को कोई पूछ भी सकता है तो टेन थीटा बराबर क्या होगा, तो वन बटे क्या होगा, कॉट थीटा, वन बटे कॉट थीटा। इसी प्रकार कॉट थीटा भी पूछ सकता है, कॉट थीटा बराबर क्या होगा, तो वन बटे टेन थीटा, वन बटे टेन थीटा। ये हम जान लिए। अब जानते हैं अगला नेक्स्ट फार्मूला। तो देखिए नेक्स्ट फार्मूला क्या है, Sine sine theta into cosec theta क्या है, sine theta into cosec theta कितना हो जाता है, इसका मान एक होता है। जब भी दोनों का मान एक होता है, आगे मैं ये भी बताऊंगा आखिर ये एक कैसे होता है, ठीक, इसलिए वीडियो को आप लोग अंत तक जरूर देखिएगा। तो यहाँ पर क्या कहता है, तो साइन थीटा बराबर क्या हो जाएगा, वन बटे कॉसेक थीटा, क्या हो जाएगा, वन बटे कॉसेक थीटा। और कॉसेक थीटा बराबर क्या हो जाएगा, वन बटे साइन थीटा, वन बटे साइन थीटा हमने लिख दिया। उसी प्रकार यहाँ कॉस थीटा इंटू ये सेक थीटा लिखा हुआ है, ये क्या लिखा गया है, सेक थीटा है। तो सेक थीटा बराबर क्या होता है, एक। तो यहाँ पर हो जाएगा कॉस थीटा बराबर वन बटे सेक थीटा, क्या लिखा जाएगा, वन बटे सेक थीटा। और सेक थीटा बराबर क्या हो जाएगा, वन बटे कॉस थीटा। हमने यहाँ तक फॉर्मूला जान लिया। अब जानते हैं कि टेन थीटा का फॉर्मूला साइन कॉस में क्या होता है। तो टेन थीटा बराबर होता है साइन थीटे बटे कॉस थीटा, साइन थीटा बटे कॉस थीटा। ये किसका फॉर्मूला होता है, तो टेन थीटा का। उसी प्रकार कॉट थीटा का हो जाएगा कॉस थीटा बटे साइन थीटा, कॉस थीटा बटे साइन थीटा। यानी टेन थीटा का क्या फॉर्मूला हो जाएगा, साइन थीटा बटे कॉस थीटा, और कॉट थीटा का फॉर्मूला हो जाएगा कॉस थीटा बटे साइन थीटा। अब हम लोग जान लेते हैं कुछ चेंजिंग मान जो होता है, 90 माइनस थीटा करेंगे तो क्या हो जाएगा वो हम लोग जान लेते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए साइन नब्बे माइनस थीटा, जब साइन नब्बे माइनस थीटा करिएगा तो क्या आ जाएगा, तो यही कॉस थीटा आ जाएगा। क्या आ जाएगा, कॉस थीटा। और कॉस नब्बे माइनस थीटा करिएगा तो साइन थीटा आ जाएगा। क्या आ जाएगा, साइन थीटा। इसमें और भी होते हैं सूत्र, मैंने इसको पहले एक ही कुछ ही लिया है और अगला अगर आप लोग कमेंट करिएगा तो मैं इस पर और भी वीडियो बना दूंगा। तो यहाँ पर देखिए टेन नब्बे माइनस थीटा क्या हो जाएगा, तो टेन नब्बे माइनस थीटा हो जाएगा कॉट थीटा, और कॉट नब्बे माइनस थीटा क्या हो जाएगा, टेन थीटा। हमने जानबूझ के इसको पेयर बना के लिखा है ताकि आपको समझने में आसानी होगा। टेन नब्बे माइनस थीटा बराबर कॉट थीटा और कॉट नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या होगा, टेन थीटा। उसी प्रकार यहाँ कॉसेक नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या हो जाएगा, सेक थीटा। क्या होगा, सेक थीटा। और सेक नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या हो जाएगा, कॉसेक थीटा। यहाँ तक तो हम लोग समझ गए हैं। अब हम लोग समझते हैं कि त्रिकोणमितीय अनुपात कितने होते हैं। टोटल त्रिकोणमितीय अनुपात छः होते हैं। क्या होते हैं, छः। कौन कौन होते हैं, sine theta, cos theta, tan theta, cot theta, cosec और सेक होते हैं। इन छः को भी हम लोग समझेंगे। उससे पहले आप लोग जान लीजिए कि ये कर्ण, लंब और आधार क्या होता है। देखिए कर्ण इंग्लिश में इसको बोलते हैं हाइपोटेनियस। क्या बोलते हैं, हाइपोटेनियस। इसीलिए कर्ण के जगह कभी-कभी एच भी लिखा रहता है। उसके बाद लंब को कहते हैं परपेंडिकुलर। क्या कहते हैं, परपेंडिकुलर। इसलिए पी भी लिखा रहता है। लंब के जगह आप अगर पी से भी इंडिकेट करिएगा तो भी सही होगा। और आधार को आप लोग क्या कहते हैं, बेस। यहाँ पर हम बी का यूज भी कर सकते हैं। अब देखिए जैसे कि यहाँ पर थीटा है, थीटा का मतलब यहाँ कुछ भी डिग्री दिया रहेगा मान, उसके जो सामने रहेगा उसको लंब कहेंगे, उसके सामने वाले भुजा को क्या कहेंगे, लंब। और उस बच जो जाएगा उसको आधार, और जो सबसे बड़ी भुजा होगा उसको कर्ण कहेंगे। ठीक, अब हम लोग जान लेते हैं कि साइन थीटा में अगर साइन थीटा बराबर डायरेक्ट पूछेगा तब इसमें कैसे हम लोग लिखेंगे, तो साइन थीटा बराबर होता है लंब बटे कर्ण, लंब बटे क्या होता है कर्ण। हमने अभी तुरंत ही बताया आपको, लंब को हम पी से भी सूचित कर सकते हैं और कर्ण को एच से भी, यानी इसको लिख सकते हैं P by H, P by H. उसी तरह कॉस थीटा बराबर क्या होता है, आधार बटे कर्ण, आधार बटे कर्ण। अब देखिए आधार बटे कर्ण लिखते हैं, आधार को आप लोग बी भी लिख सकते हैं, यानी बी बटे एच। उसके बाद टेन थीटा का क्या होता है, टेन थीटा का होता है लंब बटे आधार, लंब बटे आधार, लंब बटे क्या होता है आधार। तो देखिए लंब को हम लोग क्या सूचित करते हैं, तो लंब को करते हैं पी से और आधार को बी से। आपको बस ये तीन ही फॉर्मूला याद करना, ये तीन को ऑटोमेटिक हो जाएगा। कैसे होगा वो भी मैं बता देता हूँ, क्योंकि होता क्या है, साइन थीटा के उल्टा को ही हम लोग कॉसेक थीटा बोलते हैं और कॉस थीटा के उल्टा को सेक थीटा, साथ ही साथ टेन थीटा के उल्टा को कॉट थीटा बोलते हैं। तो यहाँ पर देखिए टेन थीटा बराबर क्या लिखा गया, लंब बटे आधार। अगर हमसे कोई पूछेगा कॉट थीटा बराबर क्या होगा, तो उसका हो जाएगा आधार बटे लंब, आधार बटे लंब। तो आधार यानी बी ऊपर चल जाएगा और पी नीचे हो जाएगा, ठीक, कुछ इस प्रकार हो जाएगा। और भी देख लेते हैं, नीचे भी लिखा है, जैसे कॉसेक थीटा, ये कॉसेक किसका होता है, तो साइन का उल्टा होता है, कॉसेक होता है साइन का उल्टा, तो हम लोग लिखेंगे कॉसेक थीटा बराबर कर्ण बटे, कर्ण बटे लंब, कर्ण बटे क्या लिखे, लंब, और कर्ण को हम लोग क्या लिखते हैं, एच, और लंब को पी, एच बटे पी लिखेंगे हम। उसके बाद आता है सेक थीटा, सेक थीटा भी क्या हो जाएगा, इस किसका उल्टा होता है, तो कॉस थीटा का होता है, तो कॉस का होता है आधार बटे कर्ण, तो इसका हो जाएगा कर्ण बटे आधार, कर्ण बटे आधार। तो इसको हम लिख सकते हैं कर्ण का मान एच बटे बी। इस तरह हमने इस तरह के फार्मूला को जान लिया। आइए थोड़ा सा इसके बारे में संबंध हम लोग जान लेते हैं, फिर हम इस सारे फार्मूला को रिवाइज कर लेंगे। दरअसल यह एक पाइथागोरस प्रमेय से सिद्ध किया गया है कि कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर। तो हम लोग ये जान लेते हैं, कभी-कभी आपको होता क्या है, कर्ण बराबर डायरेक्ट निकालना कोई पूछ देगा तब आप कैसे निकालिएगा, तो कर्ण बराबर हो जाता है रूट अंडर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर। इसको लंब को ऐसे भी लिख सकते हैं, लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, ठीक। उसी प्रकार यदि आपको कोई लंब पूछ दे तो लंब बराबर क्या हो जाएगा, रूट अंडर कर्ण का स्क्वायर, कर्ण का स्क्वायर माइनस आधार का स्क्वायर, आधार का स्क्वायर, ठीक, इस प्रकार। और अगर कोई पूछ दे आपको कि लंब तो पूछ ही दिया आधार बराबर क्या होगा, तब आधार बराबर हो जाता है रूट अंडर कर्ण का स्क्वायर माइनस लंब का स्क्वायर। थोड़ा सा इसका यहाँ यूज आ गया था इसलिए मैंने साथ ही साथ ये भी बता दिया है। आप लोग आसानी से इस वीडियो को देखें, मैं एक बार और फिर से रिवाइज करा देता हूँ, आप लोग जरूर देख लीजिए। तो यहाँ पर हमने क्या किया, sine square theta plus cos square theta बराबर क्या लिखा एक, इसलिए यहाँ से बन गया साइन स्क्वायर थीटा बराबर one minus cos square theta. फिर कॉस स्क्वायर थीटा बराबर क्या बन गया one minus sine square theta. उसी प्रकार यहाँ पर भी होता है sec square theta minus tan square theta बराबर एक। उसी प्रकार इसको हमने दो फॉर्मूला और बना लिए, सेक स्क्वायर थीटा बराबर one plus tan square theta, one plus tan square theta और टेन स्क्वायर थीटा बराबर क्या हो गया sec square theta minus one. आइए हम तीसरे फॉर्मूला पर चलते हैं। लिखा गया है cosec square theta minus cot square theta बराबर वन, तो इसी से यहाँ बन गया कॉसेक स्क्वायर थीटा बराबर
प्लस कॉट स्क्वायर थीटा, क्या बना one plus cot square theta.
Cot square theta बराबर क्या बन गया cosec square theta minus one. अब चौथे फॉर्मूला को देखते हैं, इसमें लिखा गया है tan theta into cot theta बराबर कितना होता है एक, इसीलिए टेन थीटा बराबर क्या हो जाएगा वन बटे कॉट थीटा और कॉट थीटा बराबर वन बटे टेन थीटा। उसी प्रकार देखिए यहाँ भी हम लोग sine theta into cosec theta में क्या है तो साइन थीटा बराबर क्या हो जाएगा वन बटे कॉसेक थीटा और कॉसेक थीटा बराबर वन बटे साइन थीटा। और यहाँ पर हम लोग कॉस और सेक में भी क्या है तो कॉस थीटा बराबर क्या हो गया वन बटे सेक थीटा और सेक थीटा बराबर वन बटे कॉस थीटा। और टेन थीटा का फॉर्मूला क्या होता है साइन थीटा बटे कॉस थीटा और कॉट थीटा का फॉर्मूला होता है कॉस थीटा बटे साइन थीटा। और हमने चेंज करके मान चेंज करने वाला भी बता दिया है कि साइन नब्बे माइनस थीटा होगा तो क्या होगा कॉस थीटा और कॉस नब्बे माइनस थीटा होगा तो हो जाएगा साइन थीटा। उसी प्रकार टेन नब्बे माइनस थीटा कॉट थीटा और कॉट नब्बे माइनस थीटा टेन थीटा और कॉसेक नब्बे माइनस थीटा सेक थीटा और सेक नब्बे माइनस थीटा क्या हो जाएगा कॉसेक थीटा। और हमने क्या किया है त्रिकोणमितीय अनुपात को भी मैंने यहाँ पर समझा दिया है। क्या समझाया तो साइन थीटा बराबर होता है लंब बटे कर्ण यानी पी बटे एच और कॉस थीटा बराबर आधार बटे कर्ण यानी बी बटे एच और टेन थीटा बराबर होता है लंब बटे आधार जिसको बोल सकते हैं पी बटे बी और कॉट थीटा बराबर होता है आधार बटे लंब यानी बी बाय पी। इसी को उल्टा हमने तीनों में भी कर दिया। इस तरह आप आसानी से हमने इस वीडियो में त्रिकोणमिति के खास प्रश्नों को देख लिया। यदि आप टेंथ में हैं तो इन सारे फार्मूला को आप लोग अच्छी तरीका से याद कर लें, आपको ज़रूर पक्का इससे कुछ ना कुछ क्वेश्चन आएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।